Hello and welcome to 100% Maths. आज हम करेंगे class 10th का chapter number 10, that is circles, geometry का मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर और बहुत इजी चैप्टर है, बट मोस्ट ऑफ द बच्चों को बहुत डिफिकल्ट लगता है। तो आज इस रिवीजन Worksheet में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस ऐसे करवाऊंगी जो थोड़े से हैं तो कॉम्प्लिकेटेड, बट अगर हम उसे सिस्टमैटिक वे से सॉल्व कर लें तो वो बहुत आसान हो जाते हैं। तो आज इस वीडियो में वही टिप्स और ट्रिक्स हैं और ये क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत बार रिपीट हुए हैं आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनको समझना। एक बार आप इनको समझ लोगे तो आपको इजी रहेगा इस बार एग्जाम्स में जो क्वेश्चंस आएंगे उनको अटेम्प्ट करने के लिए। तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी इस चैप्टर को रिवाइज करने में। तो कॉपी और पेन लेकर मेरे साथ प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा और इसको, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So starting with the first question. अब इस क्वेश्चन में हमारे पास है in the figure find the perimeter of triangle ABC. हमें इस ए बी सी ट्रायंगल का पेरीमीटर फाइंड आउट करना है और ए पी 12 सेंटीमीटर गिवन है। तो इसमें जो गिवन था वो मैंने लिख लिया है, A P 12 centimetre given. To find perimeter of triangle A B C. Perimeter कैसे निकालते हैं? Sum of all the sides is equal to perimeter होता है, यानी कि A B plus B C plus C A, ये हमें निकालना है तो पेरीमीटर पता चल जाएगा। अब सबसे पहले ए पी गिवन था, कितना गिवन है ए पी पूरा 12 सेंटीमीटर गिवन है आपको, ठीक है। अब आप देख सकते हैं दिस इज सर्कल और ए उसका एक्सटर्नल पॉइंट है और ये जो ए पी है वो पी और क्यू इस, अ, सर्कल पे पॉइंट्स जो हैं वो टच कर रही हैं और यहाँ से ए पी भी टेंजेंट है और ए क्यू भी क्या है, टेंजेंट है। So tangents drawn from the external point are equal. अगर ये जो ए पी है 12 है, so this A Q will also be equal to 12 centimetre. पहले तो ये पता चल गया, तो A P is equal to A Q is equal to 12 centimetre, right. अब यहाँ पर ये जो बी है और ये सी है, ये भी दोनों सर्कल के एक्सटर्नल पॉइंट्स हैं, यानी कि ये जो बी पी है this is equal to B D, ये टेंजेंट्स हैं। सो हम यहाँ पर लिखेंगे B P is equals to B D. ये same reasons, tangents drawn from external point are equal. Same way C is also external point, तो C D is equal to C Q, तो सी डी जो है वो सी क्यू के इक्वल है विद द सेम रीजन, ठीक है। अब यहाँ से ये हो गया। अब हमें क्या निकालना है, A B plus B C plus C A की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है, क्योंकि पेरीमीटर निकालना है। ए बी को ऐसे ही रहने दो, ए बी को ऐसे ही रहने दो। अब ये जो बी सी है पूरा वो किससे बना है, तो बी सी जो है वो B D plus D C से बना है, ऐसे ही बना है B D plus D C. तो बी सी की जगह पर लिखो B D plus C D, ठीक है।
plus C A को भी ऐसे ही रहने दो। अब यहाँ पर आप देखो बी डी की वैल्यू जो है वो बी पी भी फिल कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। या तो आप यहाँ से सेकंड इक्वेशन मार्क कर लो, थर्ड कर लो और इसको फर्स्ट कर लो, ठीक है। तो from second equation B D की जगह पर मैं बी पी लिख सकती हूँ, बी डी की जगह पर मैंने बी पी लिख दिया, और सी डी की जगह पर मैं सी क्यू लिख सकती हूँ, सी डी की जगह पर मैंने सी क्यू लिख दिया प्लस सी ए, ठीक है। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मेरे पास देखो ये जो ए पी है इसकी पूरी वैल्यू है, तो A B plus B P से ही तो बना है ये, तो A B plus B P की वैल्यू कितनी हो गई 12, ठीक है। ऐसे ही C Q plus C A, देखो C Q plus C A इसकी वैल्यू भी कितनी है मेरे पास 12 है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन के लिए, 24 centimetre is the perimeter of triangle A B C. Next है हमारा क्वेश्चन नंबर 2। इस क्वेश्चन में कॉम्प्लिकेशन ये है कि ये इसकी स्टेटमेंट जो है बहुत बड़ी है, प्लस इसमें फिगर गिवन नहीं है, तो फिगर ही ड्रॉ करनी है। अगर आपने फिगर ड्रॉ कर ली उसके बाद ये क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। ये cbse 2012 का क्वेश्चन है आपका। तो देखिए फिगर कैसे बनानी है। सबसे पहले A is a point at a distance 13 centimetre from the centre O of a circle of radius 5 centimetre. तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है, सर्कल है, उसका सेंटर है ओ, तो वो मैंने ड्रॉ करके रखा है, centre of the circle is O. अब फिर से पढ़ते हैं, ए कोई पॉइंट है जो कितने डिस्टेंस पे है, 13 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है। सो लेट अस से वो पॉइंट ए यहाँ पर है और इसका बीच में from the centre of the circle कितना डिस्टेंस है, 13 सेंटीमीटर इसका डिस्टेंस है। अब इस सेंटर का जो, अ, सर्कल का जो रेडियस है वो कितना है, 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं। तो यहाँ पर ए पी और A Q are the tangents to the circle at point P and Q. तो सपोज कर लेते हैं यहाँ पर पॉइंट पी है और यहाँ पर क्यू है, तो ए पी और ए क्यू जो है वो दो टेंजेंट्स हैं इस सर्कल की, ठीक है। ये ड्रॉ हो गया। उसके बाद if a tangent BC is drawn at a point R lying on the minor arc PQ, तो सबसे पहले यहाँ पर क्या ढूंढनी है, माइनर आर्क PQ। तो माइनर आर्क क्या है PQ की, ये देखो ये है माइनर आर्क जिसको मैंने यहाँ पर अब दोबारा से ड्रॉ करा है। This is our minor arc PQ, ठीक है। अब यहाँ से वापस चलो, क्या ड्रॉ करना है, टेंजेंट BC, ठीक है, drawn at a point R. Point R है, लाई कर रहा है माइनर आर्क पी क्यू पे, तो ये है हमारी माइनर आर्क पी क्यू, इसके ऊपर पॉइंट लाई कर रहा है, मतलब ये पॉइंट क्या है, आर पॉइंट है, ठीक है। अब ये आर पॉइंट है, यहाँ से टेंजेंट ड्रॉ की गई है, सो यहाँ से टेंजेंट ड्रॉ की गई है, वो इस तरह से ड्रॉ की गई है।
In to intersect A P at B, तो ए पी को कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है? बी पॉइंट पे, और ए क्यू को कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है? सी पॉइंट पे, ठीक है। A P at B and A Q at C. तो इस तरह से आपको ये फिगर बनानी है। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है इस क्वेश्चन के लिए, perimeter of triangle A B C. So to find the perimeter of triangle A B C, perimeter क्या होता है? Sum of all the sides, यानी कि A B plus B C plus C A. तो ये हमें इस क्वेश्चन के लिए फाइंड आउट करना है। तो आप देख सकते हैं कि ए बी सी ट्रायंगल है, तो A B plus B C plus C A की वैल्यू को हमें फाइंड आउट करना है। अब एक चीज़ और गिवन थी, यहाँ पर रेडियस भी गिवन था फाइव फाइव सेंटीमीटर, तो ये रेडियस मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया। ये रेडियस जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, तो नीचे भी जो रेडियस आएगा वो एक ओ क्यू का वो कितना है, फाइव सेंटीमीटर है, राइट। तो अब यहाँ से ये हो गया। अब ये एंगल सबटेंडेड कितने होते हैं, नाइन्टी नाइन्टी डिग्री होते हैं, ये तो हमें पता ही है, ठीक है। तो ये बन गई हमारी फिगर। अब हमें सबसे पहले इस क्वेश्चन में देखो गिवन क्या है। अब इस ट्रायंगल को अगर चेक करो ए पी ओ ट्रायंगल को, तो इसमें आप देखो कि ये हाइपोटेन्यूज है थर्टीन गिवन है, ये परपेंडिकुलर भी गिवन है, तो हम ए पी की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले पाइथागोरस लगा के ए ओ पी, ये ट्रायंगल है हमारा ए ओ पी, इसमें हमारे पास पाइथागोरस लगाओ, A O square is equal to P O square plus A P square. A O square की वैल्यू गिवन है थर्टीन स्क्वायर, इसकी वैल्यू फाइव है, ए पी की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। दिस इज वन सिक्सटी नाइन, माइनस करेंगे twenty five is equal to A P square, minus करके आया वन फोर्टी फोर, रूट हो जाएगा, तो ए पी आ गया आपका ट्वेल्व सेंटीमीटर, यानी कि ए पी टेंजेंट की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब यहाँ से देखो क्या होगा, अब ये आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर पूरा, तो ए क्यू भी कितना हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर, क्योंकि टेंजेंट्स आर इक्वल। सो हम यहाँ से लिखेंगे A P is equal to A Q is equal to twelve centimetre. Reason वही मेंशन करेंगे, tangents drawn from external point are equal, right. अब ये हो गया। अब हमें क्या फाइंड आउट करना था, A B plus B C plus C A. अब ये लिख लेते हैं, तो A B plus B C plus C A की वैल्यू को हमें फाइंड आउट करना है। सेम वे से करेंगे जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया था। अब देखो ये सर्कल है, ठीक है, इसका एक्सटर्नल पॉइंट बी भी है, तो यहाँ से देखो बी पी जो है वो बी आर के इक्वल होगा। सो बी पी जो है वो बी आर के इक्वल होगा। Same reason, tangents drawn from external point are equal. Same way ये जो सी है वो भी एक्सटर्नल पॉइंट है, तो सी आर जो है वो सी क्यू के इक्वल होगा। C R is equal to C Q के इक्वल। ये आपने दो लाइंस लिख देनी है। अब आ जाओ फिर से यहाँ पर ए बी प्लस, अब ये जो बी सी है पूरी टेंजेंट ये बनी किसके साथ है, B R plus R C, तो B R plus R C plus C A, ये हो गया। अब बी आर की जगह पर आप बी पी डाल सकते हो, डाल सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि बी आर जो है वो बी पी के इक्वल है, तो मेरे पास A B plus B P की ऑलरेडी वैल्यू ऑलरेडी अवेलेबल है। अब यहाँ पर सी आर की जगह पर सी क्यू डाल सकते हैं, बिल्कुल डाल सकते हैं, क्योंकि मेरे पास C Q plus C A की वैल्यू पड़ी हुई है। तो अब आप देखो A B plus B P की वैल्यू कितनी है 12, सी क्यू प्लस सी ए की वैल्यू कितनी है 12, इज इक्वल टू कितना आंसर हो गया 24 सेंटीमीटर। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना था। तो आज की रिवीजन वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है ये। इन द गिवन फिगर यहाँ पर quadrilateral A B C D circumscribes a circle. यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉन है और ए बी सी डी जो है वो इसका क्वाड्रिलेटरल है जो इस सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है। हमें फाइंड आउट करना है length of side C D. अब सी डी कहाँ है, ये सी डी है, यानी कि हमें इस क्वेश्चन के लिए क्या फाइंड आउट करना है, इस पूरे सी डी की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो सी डी बना किसके साथ है, D G plus G C के साथ, ये इसके साथ बना हुआ है। तो हमें यहाँ पर देखो ये तो वाई गिवन ही है ऑलरेडी, ठीक है, तो इसकी वैल्यू निकालनी है प्लस डी जी की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब यहाँ से आप देख सकते हैं ये सर्कल है और ये जो सी है this is an external point to, to this circle. तो हम यहाँ से लिखेंगे C is an external point, so therefore हम यहाँ से लिख सकते हैं C G is equal to F C. ऐसा क्यों? क्योंकि ये टेंजेंट्स हैं सी जी और सी एफ, तो ये दोनों इक्वल होंगे। Tangents drawn from the external point are equal. ये आपको रीजन साथ में मेंशन करना है जैसे मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में किया था। अब यहाँ से सी जी एफ सी के इक्वल है, सी जी की क्या वैल्यू है वाई और एफ सी की क्या वैल्यू है टू वाई माइनस थ्री। इसको सॉल्व करो, y minus two y is equal to minus three minus y is equal to minus three, y की वैल्यू आ गई थ्री। तो आधा पोर्शन तो देखो आपने फटाफट से सॉल्व कर लिया। अब क्या रह गया, डी जी रह गया, ठीक है। अब उसके लिए इसकी वैल्यू भी नहीं है, एच डी की वैल्यू भी नहीं है, तो उसको पहले देखते हैं। ये देखो ये टोटल जो है वो फाइव है, इसमें से अगर हम ये माइनस कर देंगे तो एच डी की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पर सॉरी माइनस नहीं है, स्टेटमेंट में फोर माइनस एक्स ही है, तो ये इसको माइनस करो आप। तो एच डी की कैसे निकालेंगे, five minus four minus x, इस तरह से पहले ब्रैकेट में लिखना है क्योंकि बाहर माइनस है। तो यहाँ से हो जाएगा four minus five minus four plus x, ठीक है, तो ये आ गया वन प्लस एक्स, यानी कि ये जो एच डी है इसकी वैल्यू कितनी आ चुकी है ये आ गई है वन प्लस एक्स आ गई है। तो इस तरह से ये जो डी जी है वो वन प्लस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ से H D is equals to D G is equal to one plus x. But हमें एक्स की वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी, तभी हम पूरा निकाल पाएंगे। तो एक्स की वैल्यू निकलेगी इसको, इसको इक्वेट करके। अब आप देख सकते हो ए जो है एक्सटर्नल पॉइंट है, तो ए ई जो है वो ए एच के इक्वल है। सो यहाँ से लिखेंगे A is an external point, so A E will be equals to A H, यानी कि x is equals to four minus x हो गया। इसको इधर ले आओ, x plus x is equals to four, two x is equals to four, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू आ गई, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू टू आ गई। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, D G plus G C. तो डी जी की वैल्यू क्या है, वन प्लस एक्स है, और जी सी की वैल्यू क्या है, वाई है। तो एक्स और वाई की वैल्यू पुट डाउन करो। एक्स की वैल्यू क्या निकाली है, टू, और वाई की वैल्यू क्या निकाली है, three. So one plus two three, three plus three six. So answer is six centimetre और the length of side C D is equal to six centimetre. So आज की वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी आपको नेक्स्ट चैप्टर की Worksheet के साथ। तब तक आप इनको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली इसको कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो न्यू वीडियो आती है उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तब तक आप इसको प्रैक्टिस करिए, रिवाइज करिए। Have a nice day.